दोस्तों, आप share market के बारे में जानना चाहते हैं, अपना नॉलेज अपने पड़ोसी से ज़्यादा करना चाहते हैं, आगे आने वाली चीज़ों को अभी से सीख लेना चाहते हैं, लाइफ में रिच बनना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। और अगर तुक्के से इस वीडियो पे क्लिक हो गया है, गलती से इस वीडियो पे आ गए हैं, तो यकीन मानिए ये गलती आपकी लाइफ बना सकती है, आपके बच्चों का फ्यूचर सिक्योर कर सकती है। ये वीडियो आपको वो दुनियादारी सिखा सकती है जिससे लोग पैसे से पैसा बनाते हैं और जिसे लोग आज इन्वेस्टमेंट के नाम से जानते हैं। हम share market में कैसे इन्वेस्ट करें, कैसे हम share market में घुस सकते हैं, क्या share market सही है, ये share market का गणित क्या है, कुछ ऐसे ही सवालों के इस वीडियो में आपको जवाब मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखते रहिए और हमारी फैमिली का हिस्सा नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ज्ञान का संचार होते रहे। दोस्तों, share market को हम stock market भी कहते हैं, दोनों एक ही चीज़ है। जैसे शेयर या स्टॉक के आगे मार्केट लगा हुआ है तो मार्केट शब्द से सीधा सा समझ में आ जाता है कि ये कोई बाजार की बात हो रही है। आपके पास के सब्जी के मार्केट में सब्जी मिलती है, ज्वेलरी के मार्केट में ज्वेलरी मिलती है, कपड़ों के मार्केट में कपड़े मिलते हैं, ऐसे ही share market में सर शेयर मिलते हैं। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा ये शेयर क्या है, तो अगर शेयर को हम हिंदी में ट्रांसलेट कर दें तो इसका मतलब निकल आता है हिस्सा। तो share market में आप हिस्सेदारी खरीद सकते हैं, यानी शेयर खरीद सकते हैं। तो शेयर खरीदना मतलब हिस्सेदारी खरीदना। अब किस चीज़ की हिस्सेदारी खरीदना आगे समझते हैं। तो जैसे सब्जी मार्केट में अलग-अलग व्यापारी की अलग-अलग सब्जियां होती हैं, ऐसे ही share market में अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग शेयर होते हैं। ये शेयर आते कहाँ से हैं? तो जब कंपनियों को पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो ये अपनी कंपनी की कुछ हिस्सेदारी पब्लिक को दे देते हैं, यानी कि आप और हम पैसा देके उनकी हिस्सेदारी को खरीद लेते हैं, इसको ही शेयर कहते हैं। अब जैसे सब्जी मार्केट की जगह सब्जी मंडी होती है, ऐसे ही share market की जगह इंडिया में केवल दो हैं। पहला है बॉम्बे stock market और दूसरा national stock market. Bombay market यानी कि सेंसेक्स मार्केट और दूसरा जो नेशनल स्टॉक है जिसे हम निफ्टी के नाम से जानते हैं। अभी फिलहाल ये सब आपके सर के ऊपर से जा रहा होगा, आप वीडियो देखते रहिए, सब कुछ आसानी से समझ में आ जाएगा। मान लीजिए कोई कंपनी है, जैसे कि मैं टाटा को ले लेता हूँ। अब मान लो टाटा कंपनी को कुछ नया बिजनेस करना है, उसे पैसे की ज़रूरत है और इतने फंड उसके पास है नहीं कि वो उस बिजनेस को स्टार्ट कर पाए।
तो ऐसे में क्या होता है, टाटा कंपनी जो है अपने कुछ हिस्सेदारी को बेच देती है, पब्लिक को ऑफर कर देती है, जिसे हम आईपीओ कहते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफर। इसमें जो हिस्सेदारी होती है वो शेयर के रूप में बेची जाती है। अब एक शेयर का पर्टिकुलर रेट होता है, इस रेट को कंपनी की वैल्यू के आधार पर रखा जाता है। कंपनी चाहे तो अपने कितनी भी हिस्सेदारी बेच सकती है, पब्लिक को ऑफर कर सकती है। मोस्टली 49% से ज़्यादा कोई भी कंपनी अपने शेयर नहीं बेचती है, नहीं तो जिसके पास 50% से ज़्यादा शेयर होते हैं वो डिसीजन मेकर बन जाता है और कंपनी कभी नहीं चाहेगी कि वो डिसीजन मेकर ना हो। अब कभी-कभी एक क्वेश्चन और मन में आता है कि शेयर का भाव बढ़ता घटता कैसे है? तो सीधी सी बात है, जब किसी सामान की सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी तो उसकी डिमांड ऑटोमेटिक कम हो जाएगी और अपने आप उसका भाव गिर जाएगा, क्योंकि खरीदने वाले कम हो जाएंगे, बेचने वाले ज़्यादा हो जाएंगे। ऐसे ही किसी चीज़ की सप्लाई कम होती है तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है और उसका भाव भी बढ़ जाता है। ऐसे ही शेयर के साथ होता है। कोई कंपनी अच्छा काम कर रही है तो उसके शेयर की डिमांड बढ़ जाएगी, जो लोग बेच रहे थे वो बेचना बंद कर देंगे, सप्लाई कम हो जाएगी तो उसका रेट बढ़ जाएगा। लेकिन कोई कंपनी अच्छे से काम नहीं कर रही है तो लोग बेचने लगेंगे, सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी तो रेट कम हो जाएगा। ऐसे ये रेट कम ज़्यादा होता है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा, ये जो सब होता है वो हम और आप कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए कुछ मान्यता प्राप्त ब्रोकर होते हैं, उनके थ्रू हम खरीद और बेच सकते हैं। मुख्य तौर पे अपस्टॉक हो गया, 5Paisa हो गया, Angel broking हो गया, ग्रो ऐप हो गया, ये सब एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाते हैं जिसके थ्रू हम शेयर खरीद सकते हैं और बेच भी सकते हैं। और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, मैंने मुख्य कंपनियों के नाम ले लिए। ये ब्रोकर कंपनी होती हैं और गवर्नमेंट से इनको मान्यता प्राप्त होती है ये सब काम करने के लिए। यही कंपनियां आपका डेमेट अकाउंट खुलवा देंगी। ये डेमेट अकाउंट ही ऐसा अकाउंट होता है जिसमें आप अपने शेयर को स्टोर कर सकते हैं। इस अकाउंट को खोलने के लिए आपको ये कंपनियां पूरा सपोर्ट देती हैं, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाती हैं जहां पे आप शेयर बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं और इनकी अन्य सर्विस का भी लाभ उठा सकते हैं। और इनके द्वारा खोला गया डेमेट अकाउंट जो है वो एक तरह से गवर्नमेंट का अकाउंट ही होता है। गवर्नमेंट की एक संस्था है, उसके अंडर में ही ये सारे अकाउंट खुलते हैं। इस अकाउंट को खोलने के लिए आपको लगभग सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे, जैसे Aadhaar card, PAN card, sign, selfie, bank account, सब कुछ लगेगा जो कि एक बैंक अकाउंट खोलने में लगता है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, इतने सारे डॉक्यूमेंट हम देंगे तो कोई खतरा तो नहीं है? तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त होती हैं तो इनमें कोई खतरा नहीं होता है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि हम डेमेट अकाउंट कैसे खोल सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है इन सारी कंपनियों का, जैसे upstox, Angel broking, 5Paisa, तो आपको जो भी मर्जी जिस कंपनी में अकाउंट खुलवाना है वहाँ पे आप खुलवा सकते हैं। लिंक पे क्लिक करिए, अकाउंट बनाइए, डॉक्यूमेंट अपलोड करिए, जस्ट हैंड टू हैंड आपका अकाउंट खुल जाता है। कोई भी परेशानी आने पे आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछते हैं कि मैं कौन सी कंपनी में अकाउंट खुलवाऊं, तो मैं अपस्टॉक सजेस्ट करूंगा, क्योंकि इस कंपनी में रतन टाटा जी ने इन्वेस्टमेंट करके रखा है, तो ये मेरी फेवरेट कंपनी है। अब आपको अपस्टॉक पे कैसे अकाउंट खोलना है इसके ऊपर मैंने पर्टिकुलर वीडियो बना के रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। पहले अपस्टॉक दो सौ निन्यानवे रुपये अकाउंट ओपनिंग फीस लेती थी, अब ये कंपनी आपको फ्री में अकाउंट खोल के दे रही है। उम्मीद करता हूँ बेसिक नॉलेज आपको हो गई होगी share market की। आगे आने वाले पार्ट में हम समझेंगे आईपीओ क्या होता है, लोअर सर्किट अपर सर्किट क्या होता है, ऑप्शन ट्रेडिंग क्या होती है, इंट्राडे क्या होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें समझेंगे। फिलहाल ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।